दुनिया भर के लोग अपनी गाढ़ी कमाई को सुरक्षित रखने के लिए क्या कुछ नहीं करते हैं। यही वजह है कि कुछ लोग अपने घर की तिजोरी या फिर bank लॉकर में नकदी रखते हैं तो कई लोग कुछ और जुगाड़ ढूंढते हैं। इन दिनों आंध्र प्रदेश से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसके बारे में सुनकर लोगों के होश उड़ गए। यहाँ एक शख्स ने अपनी मेहनत की कमाई को बचा कर रखा था, लेकिन उसकी सारी जमापूंजी को दीमकों ने पूरी तरह से नष्ट कर दिया। एक रिपोर्ट के मुताबिक माइलावाराम शहर में रहने वाले बावन साल के बिजिली जमालय्या ने पाया कि दीमक ने लोहे की तिजोरी में रखे उनके पाँच लाख रुपए को खा लिया। जमालय्या ने अपने सपने को साकार करने के लिए खून पसीने से कमाए पाँच लाख रुपए जमा किए थे। जब उसे किसी काम के लिए एक लाख रुपए ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने लोहे के उस ट्रंक को खोला जिसमें उन्होंने अपनी जमापूंजी सहेज कर रखी थी, लेकिन अंदर के नज़ारे को देखते ही उनके होश उड़ गए। दरअसल दीमकों ने पाँच सौ रुपये और दो सौ रुपये के नोटों में छेद कर दिया था, जिसके कारण सारे नोट पूरी तरह से बेकार हो गए। अपनी मेहनत से कमाई गई इस रकम को इस हालत में देखकर जमालय्या जोर जोर से रोने लगे। स्थानीय लोगों ने उनकी इस घटना की सूचना पुलिस को दी। शख्स ने पुलिस को बताया कि उनके या उनके परिवार के सदस्यों का bank में कोई खाता नहीं है, इसलिए उन्होंने अपनी कमाई से पाई पाई बचाकर लोहे के ट्रंक में जमा की थी।